असलामलेकुम दोस्तों आप देख रहे हैं माई स्मार्ट एक्स्पीनियोट चैनल एक पर फिर वैलकुम करता हूँ अपने चैनल के अंदर आपको और आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप जो है इस मैप गैस सिलेंडर को जो के कनेक्टर होता है स्टेंडर् पर बना होता है मैप के सिलेंडर के नाम से चाना जाता है और यह ब्रीजिंग वैल्डिंग टॉर्च इसके अपर फिट होती है यह एक पोटेबल सिलेंडर है एजी तो चैरी है आप हर जगा ले जाकर इसको ट्रैवल करके आप आपनी ब्रीजिंग कर सकते हैं कॉपर ब्री आप Sand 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 यह यूस किया था यह यूस किया था वो connector हमने और उसके बाद जो है अभी यहां पर इसका हम इस्तमाल नहीं करेंगे एक यह connector आता है यह इससे क्या होता है यह आप LPG की शॉप पे भी ले जाके इसको इसली कर सकते हैं ट्रांसफर प्यूंकि उनके पास ही होता है यह भी एक connector है यह भी LPG की शॉप से यह भी एक connector है यह आप जो है लगा के यह रहके यह भी CJ600 के स्टेंडर करेक्टर यहां पर यह जो बैक सैट यह वाला जो दिया पर कनेक्टर यह जो है इसमें फिट होता है ठीक है अगर इस टाइप का आपके पास आपके घर में स्लेंडर का वाल है तो इस टाइप का इस तरीके से यहां पर यह फिक्स हो जाएगा ठीक है और इसके अंदर फिर स्लेंडर लगेगा ठीक है और यह गुमता है एंटी कलॉक वाइस ठीक है यह स्लेंडर आपको LPG की शॉप से यह वाल वाले आपको काफी मिलेंगे और वहां भी आप यह connector ले ज साथ अगर आप रिफिल करते हैं तो पाइप के साथ आपको एयर भी निकालनी पड़ती है जैसे कि इसमें एयर निकालनी पड़ी थी मुझे क्यों पाइप के अंदर एयर नहीं रहना चाहिए पाइप के अंदर पहले लिकुड आ जाना चाहिए फिर इसके अंदर गैस लिक 468 gram 468 gram ठीक है 468 gram ठीक है 468 gram ठीक है अब इसको मैंने हटाया और इसका वेट देखा इसमें थोड़ी सी गैस मौझूद होगी क्योंकि इसमें भी खाली हो चुकि तक्रीबान इसमें भी 488 488 gram यानि कि इसमें काफी कम गैस मौझूद है थोड़ी सी होगी इसमें 468 यानि 20 gram गैस मौझूद है तो हम इसको ट्रांसफर इसमें नहीं भरते हैं यह पूरा खाली है ठीक है इसके अंदर मैं आपको रिफिल करके रिखाता हूँ इसको हम मैं जो है अब इस तरीके कैसे यह मेरे पास 8 kg वाला स्लेंडर है और इसके अंदर कुछ लिकुड मौझूद है दो केजी गैस होगी या 1.5 kg होगी इसको एंटी क्लॉक वाइस मैं घुमा लेता हूँ और यह ताइट कर दिया मैंने कि यह रहे कि मैंने पूरा नी चड़ाया थोड़ा सा चड़ाया लूस कि वाद चूड़ी बैट नहीं रही थी अब पहले आपने इसको टाइट करना है ठीक है नीचे वाले कनेक्टर को और अन्टी क्लॉक वाइस गुमाना है एसको ठीक है यह एंटी क्लॉक वाइस गुम कि पहले आप में नीचे वाले को टाइट करना यह देखें यह देखेए पहले मा नीचे वाले को टाइट कर रहो अब आपने इसको पकड़ के क्योंकि यह घूमता है विलेंडर को लगता है यह एंटी क्लॉक वाइस गूंगता है और यह आप घुमाएंगे तो यह घुमेगा किलॉक वाइस ठीक है तो आप यहां किसी तरीके से ग्रिफ्ट करनी होगी पाने से या किसी चीज से अब मैं पाने की जुरूवत नहीं है और जिसमें जो टाइट होते हैं उन में पाने की जुरूवत पड़ती है ठीक है यह मैंने कर लिया टाइट यह मैं फिट कर दिया अब मैं इसको क्या करूँगा इसको इस तरीके से उलट दूँगा ठीक है अब आप यहां देख सकते हैं मैंने सिलेंडर को उलट दिया यह रेखिया यह मैंने सिलेंडर को उलट दिया और अब मैं इसको यहां पर खोलूँगा उलट के ठीक है वाल खोलूँगा यह रहिए आप यह मैंने उलटके इसको वाल खोल दिया अब यह इसके अंदर गैस ट्रांसफर होनी शुरू हो गई है यह रहिए अभी तक जा रहिए इसके अंदर गैस और यह ठंडा भी हो रहा है सिलेंडर यह पोजिशन पे रखके आपने इसके उपर लिकुइड ट्रांसफर करना है एल पीजी की शॉप पे तो वैसी प्रेशर होता है वहाँ पर सिलेंडर का बड़े सिलेंडर होते हैं काफी जादा उसमें गैस होती है लेकिन इससे भी आपकी इतनी गैस ट्रांसफर हो जाएगी कि आप एजी लिए अपना काम ब्रीजिंग वगयरा कर सकते हैं दोस्तों अभी तक जा रही है और सिलेंडर ठंडा हो गया है इसमें कोई डर्णने वाली बात नहीं होती ठीके बस आपने थोड़ा सेफटी रखनी होती है अपनी खुले प्लेसिस पर करना होता है या कहीं फायर वगयरा नहीं होगा कमरे में भी आप कर रहा है किसी रूम में भी बैटके कर रहा है कहीं फायर का कोई वो नहीं हो ठीके बिजली करीब नहीं हो तारे करीब नहीं हो ठीके तो गैस वैसी आपको पताए गैस होती है या आग पकड़ती है तो आग इसके आसप यह मैंने इसको बंद कर दिया है अब मैं इसको जो है निकालूंगा किस तरह अब आप देखिएगा पहले मैं इसको कड़ता हूँ सीधा ठीक है यह मैंने कर लिया सीधा क्योंकि इसके अंदर जा चुकी अब लिक्विड करने हैं अब सबसे पहले मैं क्या करूंगा इस यह सिलेंडर में से वाल नहीं निकालने हैं यह आपने सिलेंडर को पहले ख्वलना है ठीक है अब आजाता हूँ सिलेंडर को यहां से पकड़ता हूँ यह देखिए अब इसमें लिकुइड आ चुका है अच्छा खासा लिकुइड आ गया इसके लिए तो आपने क्या करना है ये खोलना है पहले ठीक है जब भी एलपीची की भी शॉप से आप जाएंगे अगर ये खोल देंगे तो इसमें इसके अगर ये डारिक्ट आप कनेक्टर निकाल दे तो तेजी से गैस रिलीज होने शुरू जाएंगी तो पहले आपने सिलेंडर को रिमूव करना है भढ़ने के बाद आपने सिलेंडर को रिमूव करना है ये देखे लिकुइड आ गई मुझे यहीं से पता चल रहा है कि इसको इदगे मूव हो रहा है इधर इधर कर रहा तो इदर गर रहा है ठीक है देखिए 6 25 ग्राम 25 था तो यह आपकी 200 ग्राम तक आ चुकी है इसके अंदर गैस ठीक है यह देखें 468 70 तीस यह रख लें 30 और यह होगी आपका 200 ग्राम यह एक पॉग गैस आ चुकी है इस तरीके से आप डारेक्ट इसको रिफिल कर सकते है यह वाज़ा सिलेंडर है मेरे पास और यह मैंने इस तरीके से इसको रिफिल किया और इसके नदर गैस बहुत कम थी आप तकरेवर न इसके नदर गैस बरनाएं तकरेवर चार केजी टीन केजी या पांच केजी तक आप इसके नदर गैस रिफिल कराकेना यह यह इसलिए रिफिल सभी होजाए और धाई केजी में भी रिफिल होजाए इस फकर एजम 10 देड़ के जी थी लेकिन देखें फिर भी किता अच्छा रिफिल हो गया यह आई होप यह आपको अच्छे सा अंडरेस्टेंड हो गया हो यह आपनी वीडियो बेट पताम करता हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे अगर आपने हमारे चैनल में नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करवाना नहीं बूले साथ में दिये गए बैल की आइकन पे क्लिक कर दें ताकि लेटस नोडिफिकेशन आपको वीडियो के मिल सकें क्योंकर इसमें बहुत सारी ऐसी म ね्मणी परपस में भांते हैं वीडियो काम सकें धुक्रिकी आप ते र्लेटड से रिलेटेस हों पिरूस को न फ्रेड रेकां होरे हैं जो भी प्रेड द्रेड़ से मुझे करें लाया दाता है झाल झाल